चलिए आगे बात करेंगे। Question number twenty one, repeated volley test संबंधित है। रिपीटेड वॉली टेस्ट आपका वॉलीबॉल से संबंधित है और ये केवल महिलाओं के लिए होता है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, ओनली फीमेल। ये वॉलीबॉल का टेस्ट है, इसमें एक ब्रिडली होता है पुरुषों के लिए और रसल होता है महिलाओं के लिए। तो जो रसल है महिलाओं के लिए, इसी में आपका रिपीटेड वॉली टेस्ट है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पर। इनमें से कौन सा आइटम साइंस स्किल में नहीं है? Which of the following test item is not part of the science skill test? जो साइंस स्किल टेस्ट है इनमें से कौन सा आइटम नहीं है? तो देखिए ट्वेंटी टू का जो आंसर है आपका जो नहीं है शामिल, ऑप्शन ए है बूमरिंग परीक्षण, ये इसमें नहीं है। और जो साइंस स्किल में है वो है शूटिंग इन द टारगेट और balancing the ball from the stick और मूविंग विद द बॉल. जो बूमरिंग है ये आपका एजिलिटी से संबंधित है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है आपका, मिरर वॉली परीक्षण संबंधित है। मिरर वॉली परीक्षण संबंधित है, इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन ए बैडमिंटन, ये बैडमिंटन से संबंधित है। अब ये जो आगे बढ़ेंगे इसी में हम, हाँ इसमें सुन लीजिए, जो मिरर वॉली है ये नाइनटीन फिफ्टी वन में बना था, ये टेस्ट नाइनटीन फिफ्टी वन में बना था और इसका पर्पस क्या है? General playing ability, to measure general playing ability. तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। अब आगे बढ़ेंगे, जॉनसन्स बास्केटबॉल परीक्षण में कौन सा इवेंट संबंधित नहीं है? जो जॉनसन्स बास्केट टेस्ट है आपका, इसमें से कौन सा नहीं है? तो ट्वेंटी फोर में आपका आंसर होगा, ट्वेंटी फोर में आंसर होगा आपका डी पेनी कप परीक्षण। चौबीस का ऑप्शन डी सही आंसर है, पेनी कप परीक्षण ये संबंधित नहीं है। फिर आगे बढ़ेंगे, कैनेडियन परीक्षण कितनी समय अवधि के अंदर होता है? जो कैनेडियन आपका टेस्ट है उसका ड्यूरेशन कितना होता है? ऑप्शन ए इसका सही आंसर है thirty five second, thirty five second. चलिए आगे बात करेंगे, और रोजर शारीरिक परीक्षण में कितने आइटम होते हैं? How many item in Roger physical fitness index? तो जो रोजर वाला है आपका रोजर, इसमें आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी सेवन।
रोजर में आपके सात आइटम होते हैं, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। आगे बढ़ेंगे, क्राउस बेबर टेस्ट का उद्देश्य क्या है? क्राउस बेबर टेस्ट का क्या उद्देश्य है? मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। क्राउस बेबर टेस्ट का जो उद्देश्य है वो है आपका minimum muscular strength of abdominal muscle. Option A इसका सही आंसर है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। फिर आगे बात करेंगे, बाई एक्रोमाइल पॉइंट संबंधित है, वेरी इंपॉर्टेंट, बाई एक्रोमाइल पॉइंट संबंधित है, तो बाई एक्रोमाइल आपका शोल्डर से संबंधित है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, ऑप्शन ए। आगे बात करेंगे, स्टेडियोमीटर संबंधित है, ये भी आपके बार बार प्रश्न में आता है, जब एग्जाम होता है तो ये क्वेश्चन ज़रूर रहता है। स्टेडियोमीटर संबंधित है किससे? हाइट से, ऊंचाई से संबंधित है, ऊंचाई से संबंधित है। चलिए आगे बात करेंगे, स्प्रिंग स्केल परीक्षण मापता है, जो स्प्रिंग स्केल है वो क्या मेज़र करता है? स्प्रिंग स्केल स्ट्रेंथ मेज़र करता है, मेज़र टू स्ट्रेंथ मेज़र। आपका आंसर होगा डी, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, थर्टी नंबर क्वेश्चन का स्ट्रेंथ, ऑप्शन डी। फिर आगे बढ़ेंगे, Harbans Singh field hockey test कब बना था? तो Harbans Singh field hockey test 1875 में बना था, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, ऑप्शन डी। आगे बात करेंगे थर्टी टू पर, vital capacity is measure with, जो वाइटल क्षमता है वो किससे मापी जाती है? स्पायरोमीटर से। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्पायरोमीटर से, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। आगे बात करेंगे, लड़कों के लिए हार्वर्ड स्टेप परीक्षण में बेंच की ऊंचाई कितनी होती है, ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ। तो बेंच की जो ऊंचाई होती है लड़कों के लिए वो 20 इंच की होती है, ऑप्शन बी सही आंसर है। और अगर यहीं पे महिलाओं की बात करता, लड़कियों की, तो उनकी 18 इंच की होती है। चलिए आगे बात करेंगे, ग्यूलिक टेप मापता है, ये जो ग्यूलिक टेप है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके सरकमफ्रेंस को नापता है, ऑप्शन डी परिधि इसका सही आंसर है, सरकमफ्रेंस। आगे बात करेंगे, बाई एपिकॉन्डाइल, बाई एपिकॉन्डाइल संबंधित है, ये बाई एपिकॉन्डाइल की बात कर रहा है कि किससे संबंधित है, ये नी और एल्बो, नी और एल्बो से संबंधित है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। Test of badminton skill, badminton skill परीक्षण होते हैं कौन कौन से, इसमें मैं आपको ऑप्शन पढ़ूंगी। देखिए जो बैडमिंटन स्किल है कौन कौन से हैं इसमें, French squat, French badminton test, Lockhart test और मिलर मिरल वॉली टेस्ट, और फिर चौथा ऑप्शन है ये सभी, तो आपका आंसर होगा उपरोक्त में से सभी, ऑल द अबव। ठीक है, फिर आगे बात करेंगे, ये सभी आपके बैडमिंटन टेस्ट से संबंधित हैं सभी। फिर निम्नलिखित।